जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 24 जून और 25 जून 2022 के सिंह राशि फल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, किस तरह के परिवर्तन आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। शिक्षा, स्वास्थ्य, करियर, नौकरी, दुकान, प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन, यानी आपके जीवन से जुड़े हर एक क्षेत्र के बारे में हम यहाँ बात करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहती हैं। तो पहले इन दो दिनों के तिथि नक्षत्र के बारे में जान लेते हैं। 24 जून की बात करेंगे। ये दिन शुक्रवार का तो दिन है, कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि है और अश्विनी नक्षत्र सुबह तक है, उसके बाद भरणी शुरू होगा। ये एक शुभ नक्षत्र की श्रेणी में आता है। इसके स्वामी भी आ, मंगल और शुक्र हैं, मंगल देव हैं। और योग जो है वो सुकर्मा नाम का योग बना हुआ है इस दिन। चंद्रमा की स्थिति मेष राशि में है, राहु के साथ युति कर रहे हैं चंद्रमा। सूर्य मिथुन राशि आर्द्रा नक्षत्र में विराजमान है और इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग बना हुआ है, जो पूरा दिन बनेगा योग। और अभिजीत मुहूर्त है इस दिन का। अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर छप्पन मिनट से दोपहर बारह बजकर छप्पन मिनट तक है। अब 25 जून का दिन, तो ये एक तो शनिवार का दिन है, कृष्ण पक्ष की द्वादशी तिथि है। नक्षत्र की बात करें तो भरणी नक्षत्र सुबह तक रहेगा, उसके बाद कृतिका नक्षत्र। धृति नाम का योग पूरे दिन बनने वाला है। और चंद्रमा मेष राशि में राहु के साथ युति कर रहे हैं, सूर्य मिथुन राशि में आर्द्रा नक्षत्र में है और त्रिपुष्कर योग इस दिन बनेगा, जो अगले दिन सुबह तक है, जो ये एक उत्तम योग माना जाता है। अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर छप्पन मिनट से और दोपहर बारह बजकर बावन मिनट तक। तो ये हो गई ग्रहों की स्थिति। अब इसी के आधार पर हम जानेंगे कि ये जो दो दिन हैं ये आपके लिए कैसे रहने वाले हैं, किस तरह के प्रभाव आपको देखने को इस दौरान मिलेंगे। तो पहले हम 24 जून की बात करेंगे कि 24 जून का जो दिन है वो आपके लिए कैसा रहेगा। तो एक तो देखिए ये जो दिन है ये एकादशी तिथि है। एकादशी तिथि तो दिन की शुरुआत आपको भगवान विष्णु की आराधना और माता लक्ष्मी की आराधना के साथ करनी चाहिए, जिससे आपका पूरा दिन जो है वो मंगलमय रह सके। तो सुबह को एक तो आराधना करें और लाल पुष्प मां लक्ष्मी को अर्पित करें। पूरा दिन मन ही मन ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जप करते रहें। आपके जो भी कार्य है ना वो बड़ी आसानी से आपके बनने शुरू हो जाएंगे।
शाम के समय तुलसी के पौधे के पास आपको एक दीपक ज़रूर जलाना चाहिए, जो कि घी का दीपक हो। घी का दीपक जलाएँगे तो उससे आपको जो भगवान विष्णु का आशीर्वाद है, वो ज़रूर प्राप्त होगा। अब राशिफल की अगर हम बात करें तो देखिए, इस दिन जो चंद्रमा की स्थिति है ना, वो है राहु के साथ। राहु के साथ चंद्रमा बैठे हुए हैं। तो इस दिन आप एक तो संतुष्ट जीवन जिएँगे। आपकी मानसिक तौर पर आप बहुत ज़्यादा सक्रिय भी रहेंगे और मानसिक दृढ़ता में वृद्धि भी होगी। जो विवाहित जातक हैं इस राशि के, विवाहित दंपति हैं, आज अपनी संतान की शिक्षा को लेकर आप कुछ अच्छे निर्णय ले सकते हैं। अगर काफ़ी समय से अपने बच्चे की शिक्षा को लेकर आपको सोच रहे थे, कहीं एडमिशन करने के बारे में सोच रहे हो, बच्चा बड़ा हो गया है, इंस्टीट्यूट में आप एडमिशन कराना चाहते हो, कोई कोर्स आप कराना चाहते हो तो आज उस, वो जो आपकी टेंशन थी ना, वो खत्म होगी और अपनी संतान की शिक्षा पर अच्छा खासा धन खर्च भी होने वाला है। क्योंकि जब आप कुछ करने की सोचते हैं तो धन तो खर्च होता ही है। तो बच्चों का बर्ताव बहुत उदार होगा और आपके बच्चे बड़ी ही चतुराई से काम भी करेंगे। अब जिन लोगों की सगाई हो चुकी है, वे अपने मंगेतर के साथ आज कुछ खुशी के पल बिता सकते हैं। आज आपका ज़्यादातर समय फ़ोन पर बीत सकता है, मीडिया के पर बीत सकता है। कार्य क्षेत्र की बात की जाए तो कार्य क्षेत्र में परिस्थितियाँ आपके पक्ष में लग रही हैं, सितारे आपका साथ दे रहे हैं और आपके करीबी लोग आपके करीब आने की कोशिश भी करेंगे। आज घर में कोई ना कोई एक कोई ऐसा मेहमान भी आ सकता है जो आपके पूरे दिन को, हो सकता है आपने कुछ प्लानिंग की हो तो वो प्लानिंग हो, आपकी फेल हो जाए, तो कोई मेहमान आपका ऐसा आ सकता है। ऐसी स्थिति में बस अपने मन में शांति बनाकर रखनी है आपको, क्योंकि मेहमान भगवान का रूप होता है, इसी चीज को ध्यान में रखना है। आप में से कुछ लोग एकांत में समय बिताना पसंद करेंगे और वैवाहिक सुख के दृष्टिकोण से देखा जाए तो आज आपका साथी आपको कोई ना कोई बड़ा उपहार भी दे सकता है। इसके मामले में तो आज बहुत उत्तम रहने वाला है समय, क्योंकि आज साथी की तरफ से कोई ऐसा उपहार मिलेगा जिसे पाकर आप बड़े प्रसन्न हो जाएँगे। व्यवसाय करने वाले लोगों को आज कोई अच्छी डील मिल सकती है। जो जातक थोक का व्यापार करते हैं, थोक का काम करते हैं, आज उनके लिए बहुत अच्छा दिन रहेगा। प्रेम जीवन के मामले में आज बहुत ही ज्यादा अनुकूल दिन आपके लिए बना हुआ है, जैसे दिन आप ही का है और प्रेम जीवन को आप जी भर जिएँगे, साथी के साथ घूमेंगे भी, फिरेंगे भी, अच्छा टाइम स्पेंड कर पाएँगे, अपने प्रेमी से आज आप मिल भी पाएँगे। तो उस मामले में भी जो समय है वो अच्छा बना हुआ है। स्वास्थ्य आपका ठीक है, लेकिन अगर कोई परेशानी होती है किसी तरह की स्वास्थ्य संबंधी आपको लगती है तो उसको अवॉइड ना करें बस, क्योंकि स्वास्थ्य तब तक ठीक है जब तक आप किसी परेशानी को अवॉइड नहीं करते हैं। अगर आप किसी चीज को लाइटली लेते हैं तो वो चीजें आपको फिर परेशान कर सकती हैं, तो उसका आपको ध्यान जरूर रखना है।
पारिवारिक जीवन सुख में, शांति में रहने वाला है। आज जब आप दिन की शुरुआत करेंगे ना तो भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की आराधना करेंगे। उस समय आप अपने पिता या फिर गुरु या गुरु तुल्य पिता तुल्य व्यक्ति के पैर छूकर आशीर्वाद लें ताकि आपका पूरा दिन जो है वो बहुत ही मंगलमय बन जाए। अब 25 जून का दिन 25 जून शनिवार का दिन है। राहु और चंद्र दोनों एक साथ हैं। त्रिपुष्कर योग बना हुआ है, यानी तीन गुना लाभ की प्राप्ति आप कर सकते हैं। बस अपने काम पर आपको फोकस करना होगा, अपने काम पर आपको ज़्यादा ध्यान देना होगा। बाकी ग्रह जो है वो स्थिति, उनकी स्थिति ऐसी है, लेकिन योग अलग है। योग का प्रभाव आपको ज़रूर देखने को मिल सकता है। शिक्षा के क्षेत्र में स्थितियाँ जो हैं वो आपके फेवर में रहेंगी, अच्छी रहेंगी। प्रेम जीवन भी ठीक ठाक रहने वाला है। कार्यक्षेत्र की अगर बात की जाए तो जो इस राशि के व्यापारी हैं, जो व्यापार करते हैं, आज उनको ज़्यादा भागदौड़ करनी पड़ सकती है। कोई डील आपकी अटकी हुई थी तो उसके चक्कर में ज़्यादा भागदौड़ आपको करनी पड़ सकती है, या फिर आज आपको किसी को मनाना भी पड़ सकता है। देखिए, जो जातक साझेदारी में काम कर रहे हैं ना, उनके लिए आज अपने जो पार्टनर है आपका, उसको खुश करना ज़्यादा ज़रूरी होगा। एक तो अपने आपस में आपको बॉन्डिंग बहुत अच्छी बनाकर चलनी है, एक दूसरे की बातों को क्लियर करके चलना है, क्योंकि जो साझेदारी से जुड़े हुए काम हैं उनके लिए आज काफ़ी मेहनत का दिन दिखाई दे रहा है। या तो मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी या फिर आपके साथी से अनबन किसी तरह की हो सकती है, तो वहाँ बॉन्डिंग अच्छी बनाकर चलनी है। बाकी कामकाज के लिए दिन जो है ठीक ठाक है। दुकानदारी की अगर हम बात करें तो दुकानदारी आपकी अच्छी रहेगी, दुकानदारी करने वाले लोगों के लिए अच्छा दिन रहेगा। डेली इनकम आपकी अच्छी होती रहेगी और नए काम के सोच विचार में भी आपका दिन व्यतीत हो सकता है। कुछ नया करने की चाह आपके मन में हो सकती है, तो उसके लिए अभी आप शुरू ना करें, आने वाला समय जब अच्छा होगा तब आप शुरू कर सकते हैं। बाकी तो ये दिन जो है वो अच्छा है, इस दिन का फायदा उठाएँ, मेहनत ज्यादा करें, किसी भी चीज को अवॉइड ना करें, आलस के चक्कर में किसी काम को ना छोड़ें। इन चीजों का ध्यान दें। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।